नमस्कार, स्वागत है आप सभी का the level 10 current affairs में। और आज हम 27 मई 2020 के current affairs डिस्कस करेंगे। और हमारा पहला क्वेश्चन, हाल ही में कोस्ट इंडिया समाचार में है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा विकसित किया गया है? इसका सही आंसर है option C, both A and B, मतलब Indian observatory and forest ecological security. अब कोस्ट की आप फुल फॉर्म यहाँ देख सकते हैं, collaboration COVID action support group. इसमें क्या होगा, यह एक GIS मतलब ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम बेस्ड एक डैशबोर्ड है, जिसमें क्या होगा, इसमें इंडिया के मैप में जितने भी हमारे माइग्रेंट्स हैं उनके मूवमेंट को शो किया जाएगा, वो भी रियल टाइम पर, मतलब उनकी जो भी इंफॉर्मेशन आएगी वो टाइम टू टाइम अपडेट करते जाएंगे। और इस प्लेटफॉर्म को बनाया किसने, Indian observatory and Anand based forest ecological security ने। और इसमें जो इन्फॉर्मेशन ली जा रही है वो 55 मतलब 55 ऑर्गेनाइजेशन से ली जा रही है, जो कि ग्राउंड लेवल पर काम करती हैं। अगला क्वेश्चन, किस प्रयोगशाला ने AI आधारित उपस्थिति एप्लीकेशन AINA विकसित किया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, रिसर्च सेंटर इमारात। DRDO की एक लेबोरेटरी RCI जो कि तेलंगाना में उपस्थित है, इसने AI based artificial intelligence based attendance application को बनाया है, जो कि बिना कांटेक्ट में आए पर्सनल वेरिफिकेशन किया जा सकता है फेशियल फीचर्स के द्वारा, मतलब फेस के द्वारा यहाँ पर वेरिफिकेशन हो सकता है। मतलब ये एक अटेंडेंस सिस्टम है। पहले क्या होता था, जैसे बायोमेट्रिक के द्वारा अटेंडेंस होती थी तो फिंगर वगैरह टच होती है, तो जिसकी वजह से कोविड के स्प्रेड होने की ज़्यादा चांसेस थे, इसलिए इन्होंने facial feature based verification attendance system बनाया है, जो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी बेस्ड है। और इसके लिए जो इनका फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर होगा उसमें थोड़ा सा ही चेंज करके इसको अप्लाई किया जा सकता है। अब हम थोड़ा सा DRDO के बारे में जानते हैं, जिसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं वो श्री राजनाथ सिंह हैं और जो चेयरमैन हैं DRDO के वो हैं डॉक्टर जी सतीश रेड्डी। अगला क्वेश्चन, भारत ने हाल ही में किस देश में इंडिया नाम से एक वार गेम्स केंद्र स्थापित किया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, युगांडा। अब इसके बारे में थोड़ा जानते हैं। इंडियन मिलिट्री ट्रेनिंग टीम की मदद से इंडियन एसोसिएशन ने युगांडा के अंदर एक डिस्ट्रिक्ट है जिंजा डिस्ट्रिक्ट में मिलिट्री वॉर गेम सेंटर स्थापित किया है और इसका जो इनॉग्रेशन है वो वहाँ के प्रेसिडेंट ने किया है। आप थोड़ा सा युगांडा के बारे में देखते हैं। आप देखिए ये युगांडा है, इसकी neighbouring countries South Sudan, Kenya, इधर तंजानिया, इधर रुवांडा है और इधर क्या है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक कॉन्गो। और देखिए युगांडा की जो कैपिटल है वो कंपाला है और वहाँ की जो करेंसी है वो शिलिंग है। एग्जाम में पूछ ली जाती है कई बार कैपिटल और करेंसी भी।
अगला क्वेश्चन, किस रक्षा सेवा ने नवरक्षक सांस लेने वाली PPE kit बनाई है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, इंडियन नेवी। देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं, इंडियन नेवी ने नवरक्षक नाम की एक PPE kit बनाई है। जो अब तक जो किट पहनी जाती थी, जो हमारे जो फ्रंट मतलब जो डॉक्टर्स वगैरह थे, वो काफ़ी ज़्यादा मतलब अनकंफर्टेबल थी। तो ये जो नई किट है ना, ये काफ़ी ज़्यादा आरामदायक है और ईजिली वो लोग इसको पहन सकते हैं और इसमें उन्हें सांस लेने में भी मदद मिलेगी। <coughs> सॉरी। अगला क्वेश्चन, हाल ही में नंबर 18 फ्लाइंग बुलेट समाचार में है, यह क्या है? इसका सही आंसर है option A, Indian air force squadron. अब इसके बारे में थोड़ा जानते हैं। भारतीय वायुसेना तमिलनाडु के कोयम्बटूर के पास सुलूर में 27 मई मतलब कि आज अपना 18वां जो फ्लाइंग बुलेट को शुरू करेगी और यह स्क्वाड्रन स्वदेशी हल्के लड़ाकू विमान यानी LCA तेजस से लैस होगा। भारतीय वायुसेना के जो चीफ हैं वो इस फ्लाइंग बुलेट को ऑपरेशनल करेंगे। जो तेजस है ना, तेजस को उड़ाने वाली वायुसेना की यह दूसरी स्क्वाड्रन है और जो पहली थी वो 45वीं स्क्वाड्रन थी जो ऐसा कर चुकी है। और इस 18वीं स्क्वाड्रन के बारे में थोड़ा जानते हैं। इसकी जो स्थापना थी वो 1965 में हुई थी और इस फ्लाइंग ने भारत और पाकिस्तान के बीच साल 1971 में हुए युद्ध में हिस्सा लिया था। और इसी में इनका जो मतलब अधिकारी थे, एक फ्लाइंग अधिकारी निर्मलजीत सिंह सेखो, इनको परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया था। अब हम थोड़ा सा तेजस के बारे में जानते हैं। जो तेजस है ना, ये हमारी फोर्थ जनरेशन की सबसे हल्की और सबसे ज़्यादा मतलब छोटा विमान है। अगला क्वेश्चन, कौन सा राज्य प्रवासी श्रमिकों को रोजगार प्रदान करने के लिए प्रवासन आयोग की स्थापना करने जा रहा है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, यूपी मतलब उत्तर प्रदेश। अभी ये न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ ने अपने ऑफिशियल्स को बोला है कि आप जितना जल्दी हो सके माइग्रेशन कमीशन को सेटअप करो। ये माइग्रेशन कमीशन जो होगा ये क्या काम करेगा, जितने भी माइग्रेंट्स वर्कर हैं लॉकडाउन के टाइम पे जो अभी यूपी में वापस लौट कर आए हैं उन सबको जॉब प्रोवाइड करेगा और उनके जो राइट्स हैं उनको सेफ गार्ड करेगा, मतलब सेफ करेगा। और ये पूरा जो कमीशन होगा ना, ये ना मतलब माइग्रेंट वर्कर्स के लिए ही काम करेगा। अगला क्वेश्चन, हाल ही में पंटियस सैंक्टस समाचार में है, यह क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, यह फ्रेश वाटर फिश है।
आप यहाँ पे देख सकते हैं इसको, ठीक है। ये एक नई स्पेसीज है जो कि फ्रेश वाटर में रहती है। यह 7 सेंटीमीटर की एक छोटी सी मछली है जो फ्रेश वाटर में रहती है। आप यहाँ भी देख सकते हैं। ये अभी डिस्कवर्ड हुई है। इसे तमिलनाडु के वेलनकन्नी में डिस्कवर किया गया है। और इसके नए नए नाम है। एक्चुअली केरला में से अलग नाम से पहचाना जाता है, बोला जाता है, और तमिलनाडु में अलग। केरल में इसे पैरल के नाम से जाना जाता है और जबकि तमिलनाडु में इसे कैंडे के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन, किस नवरत्न कंपनी के साथ मिलकर तेज साट्स स्वास्थ्य सेवा के कामगारों को पौष्टिक भोजन दे रहा है? मतलब कौन सी नवरत्न कंपनी है जो तेज साट्स के साथ मिलकर जो कामगार्स हैं ना, जो हमारे हेल्थ वर्कर्स हैं, उनको खाना प्रोवाइड किया जा रहा है। इसका सही आंसर है option D, rural electrification corporation limited. अभी हमने अब देखा ही है कि जो रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन है वो तेज साट्स के साथ मिलकर न्यूट्रिशन मील्स प्रोवाइड कर रही है हमारे front line health care workers को। अब हम थोड़ा सा इसके बारे में जानते हैं, जो ये कंपनी है ना REC rural electrification corporation limited के बारे में जानते हैं। यह नवरत्न NBFC company है जो कि मतलब जो मेन काम है इसका, ये पावर सेक्टर फाइनेंसिंग और डेवलपमेंट पर काम करती है। यह 1969 में एस्टेब्लिश्ड हुई थी, लगभग इसको 50 साल कंप्लीट हो गए हैं। और इसका जो काम है एक्चुअली ना, ये जितनी जो गवर्नमेंट की जो कंपनियां हैं, जो गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं लाइक दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना, सौभाग्य, इन सब के लिए एक ये नोडल एजेंसी है। और इसका जो मेन काम है ये प्रोवाइड करती है फाइनेंशियल असिस्टेंस पावर सेक्टर्स के लिए। अगला क्वेश्चन, कौन सा ऐसा पहला राज्य है जिसने अपने संरक्षण प्रयासों पर रिपोर्ट जारी की है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, उत्तराखंड। अभी न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि उत्तराखंड ने मतलब अपने यहाँ 1100 रेयर प्लांट को एक्सटेंशन होने से बचाया है और इसी को लेकर उन्होंने अपनी मतलब उत्तराखंड देश का ऐसा पहला राज्य है जिसने एक रिपोर्ट निकाली है, जिसने हाईलाइट किया है जो उसने कंजर्वेशन एफर्ट्स अपनाए हैं जो प्लांट्स को बचाने के लिए, उनके बारे में हाईलाइट किया है। और अभी इसके जो प्लांट्स इसने सेव किया उन्हीं में से एक प्लांट है ब्रह्म कमल, जो कि हिमालयन रीजन में पाया जाता है चाइना के बॉर्डर पे। और ये ना स्टेट फ्लावर्स है उत्तराखंड का और इसे बहुत ज़्यादा पवित्र भी माना जाता है इस फूल को। अगला क्वेश्चन, कौन सा दिन इंटरनेशनल मिसिंग चिल्ड्रंस डे के रूप में मनाया जाता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, 25 मई। ये आप देख सकते हैं इंटरनेशनल मिसिंग चिल्ड्रन डे जो कि 25 मई को मनाया जाता है। इसे मनाने का जो मेन मकसद है वो ये है कि जो चिल्ड्रंस होते हैं, जो बच्चों के अपहरण के बारे में जागरूक करना और पेरेंट्स को बताना, उनके बच्चों की सुरक्षा के बारे में पेरेंट्स को एजुकेट करना। और ये जो है ये 2001 से मनाया जा रहा है 25 मई को। और ये एक ऑर्गेनाइजेशन है international centre for missing and exploited children, इस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ये डे मनाया जाता है जिसका हेडक्वार्टर यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर है।
और कल हमने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में किस राज्य के मंत्रिमंडल ने खेलों को उद्योग का दर्जा दिया है? आप इंग्लिश में भी देख सकते हैं किसने इंडस्ट्री स्टेटस दिया है। ठीक है, इसका सही आंसर है ऑप्शन ए मिजोरम। और आप सभी के लिए एक रिवीजन क्वेश्चन, हाल ही में ड्रग रेगुलेटरी सिस्टम में सुधार करने वाली समिति के प्रमुख कौन बने हैं? और आप सभी प्लीज़ इसका आंसर प्लीज़ कमेंट बॉक्स में दीजिए। और इसी के साथ आज का डिस्कशन यहीं समाप्त होता है। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.